जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। न्यूज क्लिक पर मेरे साथ।
बोल के लब आज़ाद है तेरे।
न्यूज क्लिक की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं बोल के लब आजाद हैं तेरे और एक बार फिर मैं अपने दर्शकों का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि आप लोग लगातार न्यूज क्लिक के हाथ मजबूत कर रहे हैं ताकि इसी तरह से हम आपके मुद्दे उठाते रहें। और आज बोल के लब आजाद हैं तेरे में मैं आपके सामने एक सवाल उठाने आया हूं और यह सवाल बहुत अहम है। मैं आपसे यह जानना चाहता हूं, इस वक्त जब देश की जनता को कोरोना के वैक्सीन, कोरोना के टीके मिल रहे हैं, तो उस सर्टिफिकेट में प्रधानमंत्री NarendraModi की क्यों तस्वीर है? बताइए, प्रधानमंत्री NarendraModi की तस्वीर आखिर उस वैक्सीन के सर्टिफिकेट में क्यों है? क्योंकि जो वैक्सीन हमें दी जा रही है वो हमारे ही पैसे से, टैक्स पेयर के पैसे से दी जा रही है। हमारे ही जेब से पैसा निकालकर फिर उस वैक्सीन पर प्रधानमंत्री NarendraModi की तस्वीर क्यों? इस देश में पल्स पोलियो अभियान शुरू हुआ दोस्तों, उसमें कभी भी किसी प्रधानमंत्री की तस्वीर नहीं थी। उस वक्त जब पल्स पोलियो वैक्सीनेशन किया जा रहा था तो इस देश में, उस देश में उस वक्त ऐप्स नहीं थे, इस तरह से इंटरनेट संचार माध्यम नहीं थे। बावजूद इसके बहुत ही सुचारू ढंग से तमाम लोगों को वैक्सीनेशंस लगाई गई, पल्स पोलियो के ड्रॉप्स दिए गए। आज जो मैं आपसे सवाल पूछना चाह रहा हूं कि आखिर इस सरकार में क्यों प्रधानमंत्री NarendraModi की तस्वीर लगाई जा रही है? और दोस्तों, ये इस सरकार के लिए शर्मिंदगी का सबब बन रही है और कैसे मैं आपको बताता हूं। आपकी स्क्रीन पर यह है आज तक की संवाददाता गोपी गांगर की रिपोर्ट। इसका शीर्षक क्या कहता है? गुजरात नमो ऑक्सीजन बूस्टर में प्रधानमंत्री मोदी की फोटो, लोग बोले मार्केटिंग सीखो मिस्टर बाइडन। क्यों बता रहे हैं मैं आपको? आपकी स्क्रीन पर देखिए पहली ये तस्वीर, कपूर, अजवाइन और लौंग एनर्जी बूस्टर, उसमें प्रधानमंत्री और विजय रूपाणी दोनों की तस्वीर है। फिर नीचे आइए, नमो ऑक्सीजन में प्रधानमंत्री की तस्वीर है। हम्म, अब जो तंज मारा जा रहा है अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन को, वो क्या है? तस्वीर आपके सामने। यहां पर अमेरिका ने मदद दी है, उसमें सिर्फ यह लिखा हुआ है यूएस एड। यहां पर कभी कहीं पर भी जो बाइडन, जो कि अमेरिका के अभी के राष्ट्रपति हैं, उनकी तस्वीर कहीं नहीं है। आगे देखिए दोस्तों, एक और तस्वीर, यहां पर भी नमो ऑक्सीजन।
मैं जानता हूं इन तस्वीरों में आप देख रहे हैं कि Congress लोगों तक मदद पहुंचा रही है और यहां पर आप देख सकते हैं राहुल गांधी की भी तस्वीर है, मगर मैं आपसे कुछ और पूछना चाहता हूं। Congress जो लोगों तक मदद पहुंचा रही है, चाहे ऑक्सीजन सिलेंडर्स हों, चाहे खाने के पैक्स हों, क्या ये लोगों के पैसे से खरीदा गया है? इसका अर्थ यह है कि क्या जो टैक्स का पैसा मैंने दिया है, क्या यह उस पैसे से Congress ने खरीदा है? मगर यह बात सच है कि भारतीय जनता पार्टी सरकार जो आपको वैक्सीन्स दे रही है वो अपने जेब से नहीं दे रही है, वो वैक्सीन्स दिए जा रहे हैं लोगों ने जो टैक्स का पैसा दिया, जो सरकारी पैसा है। भारतीय जनता पार्टी को जो इलेक्टोरल बॉन्ड से पैसे मिले हैं हजारों करोड़, उसमें से एक रुपया भी वैक्सीनेशन में नहीं गया है। इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं कि लोगों को जो वैक्सीनेशंस लगाए जा रहे हैं, टीके लगाए जा रहे हैं, उस पर प्रधानमंत्री NarendraModi की फोटो क्यों? और सबसे अटपटी बात है कि मोदी सरकार के मंत्री जब उनसे सवाल किया जाता है किस कदर बौखला जाते हैं। आपके स्क्रीन पर Congress के नेता जयराम रमेश ने कहा कि मेरा जो बेटा है वो ब्रिटेन में पढ़ता है और जब उसे पहला टीका मिला लंदन में, तब उसमें वहां के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन की तस्वीर नहीं थी, मगर यहां पर एक व्यक्ति जिसकी लंबी दाढ़ी है उसकी तस्वीर कोविन सर्टिफिकेट पर दिखाई देती है। इस कदर बौखला गए बीजेपी के नेता कि आप देखिए देश के जो एक मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी, जी हां, जो कि union minister for housing and urban affairs हैं, उन्होंने क्या कहा? वो ये कह रहे हैं कि Congress का जो इकोसिस्टम है वो पगलाए जा रहा है। क्या जयराम रमेश जानते हैं कि देश के अंदर एक ओपन यूनिवर्सिटी और एक एयरपोर्ट जो है वो श्रीमती इंदिरा गांधी के नाम पर दिया गया है? और यही नहीं, एक यूनिवर्सिटी का नाम है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी और एक अस्पताल का नाम है राजीव गांधी अस्पताल। सबसे पहले मेरे निजी विचार, कायदे से दोस्तों Congress को ऐसा नहीं करना चाहिए था, ना नेहरू के नाम पर, ना इंदिरा के नाम पर, ना राजीव गांधी के नाम पर। मगर जहां पंडित नेहरू देश के पहले प्रधानमंत्री थे और हमारे स्वतंत्रता सेनानी थे, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने दोनों अपनी जान देश के लिए दी थी, उन्होंने शहादत हासिल की थी, उन पर आतंकवादियों ने हमला किया था। तो इन तीनों के ये मुकाम है। मगर फिर भी मेरा मानना है कि कायदे से इनके नाम पर यह अस्पताल नहीं होने चाहिए। मगर बड़ी बात, हमारे देश में एक परंपरा रही है, जब भी कोई व्यक्ति मरता है तो उसका सम्मान किया जाता है और उसके सम्मान में सड़कें रख दी को नाम रख दिया जाता है। मसलन आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी ने कई संस्थानों का नाम, कई सड़कों का नाम दीनदयाल उपाध्याय रख दिया, मगर मैं कुछ और कह रहा हूं। प्रधानमंत्री NarendraModi तो जीवित हैं, हमारे बीच में हैं, तो फिर उनका चेहरा कोविन सर्टिफिकेट पर क्यों है? कोविड के, कोरोना के जो वैक्सीन सर्टिफिकेट से उस पर क्यों है? क्योंकि प्रधानमंत्री तो अभी जीवित हैं। आपने उनके नाम पर एक क्रिकेट स्टेडियम भी बना दिया या रख दिया है क्रिकेट स्टेडियम का नाम। ये बातें आपको अटपटी लगती हैं क्या? हरदीप सिंह पुरी जब ये बातें करते हैं तो उनको बात समझ आती है वो क्या बोल रहे हैं? आप पढ़े लिखे आदमी हैं, आप डिप्लोमेट हैं, आप एक राजनयिक रहे हैं। एक तो मैं समझ नहीं पा रहा हूं ये राजनयिक जो हैं, ये डिप्लोमेट्स राजनीति में क्यों आते हैं? क्योंकि ना ये आद, ना सिर्फ ये आदमी हरदीप सिंह पुरी, बल्कि हमारे विदेश मंत्री भी बार बार देश का नाम शर्मिंदा करते हैं। दोस्तों, Congress के जमाने में एक देवकांत बरुआ थे जो, जिन्होंने कहा था India is Indira, Indira is India, यानी कि भारत इंदिरा है और इंदिरा भारत है। एक देवकांत बरुआ थे। मगर आज यह कहने वाले कि Modi is India and India is Modi, भीड़ हजारों में है। हमारे दर्जनों न्यूज चैनल्स यही बात कहते हैं। हरदीप सिंह पुरी, एस जयशंकर, हर्षवर्धन, रविशंकर प्रसाद, ये तमाम मंत्री, पीयूष गोयल, ये सब कहते हैं Modi is India and India is Modi. यही नहीं, यह भी कहा जाता है कि अगर आपको मोदी जी पसंद नहीं है तो पाकिस्तान चले जाइए। तो जो मैं आपको बतलाने का प्रयास कर रहा हूं वो ये कह रहा हूं दोस्तों कि सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा, पहली बात, कायदे से राजीव गांधी, इंदिरा गांधी और पंडित नेहरू के नाम पर भी नहीं होने चाहिए संस्थान। वो हमारे वैज्ञानिकों के नाम पर होने चाहिए, हमारे डॉक्टर्स के नाम पर होने चाहिए। मगर ये सब हमारे बीच में जिंदा नहीं है, जीवित नहीं है। और प्रधानमंत्री जीवित हैं अभी, नरेंद्र जी, NarendraModi जी जिंदा हैं अभी। उनके नाम कोविड सर्टिफिकेट्स पर कैसे हो सकते हैं, बताइए। और दोस्तों, ये सरकार, उसका प्रचार तंत्र इतना ज्यादा असुरक्षित है कि जैसे ही ब्रितानी मेडिकल मैगजीन लैंसेट ने मोदी सरकार की आलोचना की, अब लैंसेट के खिलाफ एक प्रचार चलने लगा है। और लैंसेट के अंदर इन्होंने एक चाइनीज लिंक ढूंढ लिया है, यानी कि लैंसेट ने जो प्रधानमंत्री NarendraModi पर हमला किया उसके पीछे चीन की ताकत थी। ये दो ट्वीट्स देखिए दोस्तों, ये दोनों नमूने जो हैं बीजेपी के प्रचार तंत्र से जुड़े हुए हैं और दोनों ने चीन का लिंक ढूंढ लिया है लैंसेट के पीछे। मैं आपको बताना चाहता हूं, दरअसल लैंसेट के संपादकीय ने प्रधानमंत्री NarendraModi की सरकार के बारे में कहा क्या आपके स्क्रीन पर।
संपादकीय में कहा गया है कि भारत में जिन हालात से लोग गुजर रहे हैं उन्हें समझना बेहद मुश्किल है। इसके मुताबिक एक्सपर्ट्स हर दिन सामने आते मामलों और मौत के आंकड़ों को असल से ज्यादा मानते हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि अस्पतालों में जगह नहीं है और स्वास्थ्यकर्मी परेशान हो गए हैं, संक्रमित हो रहे हैं। सोशल मीडिया पर लोग और डॉक्टर्स मेडिकल ऑक्सीजन, अस्पतालों में बेड और दूसरी जरूरतों के लिए गुहार लगा रहे हैं। फिर भी जब दूसरी वेव मार्च में शुरू होने लगी तो स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने ऐलान किया कि भारत महामारी का एंड गेम है। वक्त से पहले भारत ने जश्न मनाया था। लैंसेट इस बात की आलोचना कर रही है, मगर जो भारतीय जनता पार्टी का फूहड़ प्रचार तंत्र है, उन्होंने लैंसेट के इस आर्टिकल के पीछे भी चाइनीज साजिश ढूंढ निकाली। क्या होगा इस पॉलिटिकल पार्टी का दोस्तों, क्या होगा इस देश का? हुँ? और देश की बात ही नहीं है दोस्तों, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ अब से कुछ ही महीनों बाद भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से उत्तर प्रदेश के चुनावी प्रचार में जुट जाएगी। AmitShah जो अभी गायब हैं, आप कहीं उनका नाम नहीं सुन रहे होंगे, और आपने देखा होगा ना वो दिल्ली दंगों के दौरान दिखाई सुनाई पड़ते थे, कोरोना का जब पहला लॉकडाउन हुआ उस वक्त भी दिखाई सुनाई नहीं पड़ रहे थे, फिर जैसी बंगाल के चुनाव आए जोरों से सामने आ गए, बिहार के चुनावों में जोरों से सामने उभर कर आ गए, अब फिर से गायब है। मगर मैं दावे के साथ कह सकता हूँ दोस्तों, जब उत्तर प्रदेश के चुनाव आएँगे तब ये फिर सामने उभर कर आएँगे। इस कार्यक्रम में मैं आपको बता रहा था कि किस तरह से ये पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ अपनी छवि बचाना चाहती है। अब इन्होंने कहीं से दो फूहड़ अंतर्राष्ट्रीय एजेंसीज निकाल ली हैं जिसके अंदर प्रधानमंत्री NarendraModi की तारीफ हो रही है। ये दो आर्टिकल्स आपके स्क्रीन पर हैं, एक डेली गार्डियन, एक ऑस्ट्रेलियन पोस्ट। इनमें से डेली गार्डियन में जो आर्टिकल लिखा गया है वो दरअसल एक बीजेपी के प्रवक्ता सुदेश वर्मा ने लिखा है, जिसमें भूरी भूरी तारीफ की गई है प्रधानमंत्री मोदी की, और मेरे जैसे पत्रकारों को गाली दी गई है कि ये लोग तो सिर्फ नकारात्मकता जानते हैं और हमारे बेचारे मोदी कितना काम कर रहे हैं। हम्म, और यही नहीं दोस्तों, पूरा जो तमाम जो बीजेपी के मंत्री हैं, चाहे वो अनुराग ठाकुर हों, आपके स्क्रीन पर देखिए, तमाम जो बीजेपी के मंत्री हैं वो बाकायदा इस आर्टिकल का प्रचार प्रसार कर रहे थे। आज मैं आपसे बोलना चाहता हूँ कि वाकई अगर आपको लगता है कि आपने अच्छा काम किया है तो इस अच्छे काम की तारीफ तो जो ओरिजिनल वास्तविक गार्डियन है वहाँ पर आना चाहिए था ना। अब किसी फर्जी गार्डियन को उठाकर आप अगर अपनी तारीफ करवाना चाहते हैं, वो भी अपने ही प्रवक्ताओं से, तो उसमें क्या मजा आया भाई? आप जानते हैं, चाहे ब्रितानी अखबार गार्डियन हो या टाइम हो या अमरीकी अखबार हो, वो असल में मोदी सरकार के बारे में क्या कह रहे हैं, हकीकत आप जानते हैं उनके बारे में।
और आप लोग प्रचार के इस कदर भूखे हैं कि फर्जी वाहियात इंटरनेशनल मैगजीन्स जिन्हें आपके ही भक्त चलाते हैं, उनको आप ट्वीट करते हैं, उनका आप प्रचार प्रसार करते हैं। इससे ज्यादा हंसी की बात और क्या हो सकती है बताइए। दोस्तों, एक बात तय है कि भारतीय जनता पार्टी सरकार को सरकार चलाना नहीं आता। राजनीति में ये लोग माहिर हैं, इसमें दो राय नहीं है बिल्कुल, मगर सरकार चलाना इनके बस की बात नहीं है। मगर दुख की बात यह है कि इस वक्त देश में एक ही राष्ट्रीय पार्टी है जिसका नाम है Congress, और Congress भी भारतीय जनता पार्टी को संजीदा चुनौती देने के मूड में दिखाई नहीं देती। इसके एक छोटा सा मैं आपको मिसाल देता हूं। कोरोना से निपटने के लिए इन्होंने एक लिस्ट जारी की है कि अब हम एक कोरोना टास्क फोर्स बना रहे हैं जिसमें हम लोगों की मदद करेंगे, और इसमें करीब 10-12 नाम दिए गए हैं। इसमें जो आदमी सबसे ज्यादा काम कर रहा है उसका नाम सबसे आखिरी है, श्रीनिवासन। जैसा कि आप जानते हैं कि आप सोशल मीडिया पे श्रीनिवासन से अपील करते हैं तो वो भरपूर कोशिश करते हैं Congress के स्रोतों के जरिए मदद करने की, और वो लगातार आदमी अपने कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर लोगों तक पहुंच रहा है, घर-घर तक पहुंच रहा है, उनकी मदद कर रहा है। मगर Congress की इस लिस्ट पर अगर आप निगाह डालें तो पहले तीन नाम कौन हैं? सबसे पहले गुलाम नबी आजाद, दूसरे अंबिका सोनी। कौन अंबिका सोनी? कहां है अंबिका सोनी? मुकुल वासनिक। मैं ये पूछना चाहता हूं, ये जो पूरी लिस्ट आप देख रहे हैं, ये Congress किसी और काम में भी डाल सकती थी, इनका, इनकी कोई भी काबिलियत नहीं है सिवाय श्रीनिवासन को छोड़ के। हां, पवन खेरा साहब भी हैं और एक दो अच्छे अच्छे नाम हैं, मगर दीपिंदर हुड्डा कहां है बताइए ना। आज की तारीख में राजनीतिक तौर पर अगर हरियाणा में खट्टर सरकार को कोई चुनौती दे रहा है तो वो है हुड्डा परिवार। और दीपिंदर हुड्डा न जाने कितने लोगों की मदद कोरोना काल में कर रहे हैं। मैं आपको बतलाना चाहता हूं दोस्तों, Congress में ये तीन चेहरे, श्रीनिवासन, दीपिंदर हुड्डा और मुकेश शर्मा। मैंने इन लोगों से कई बार अपील की है, क्योंकि देखिए सोशल मीडिया में मेरी एक मौजूदगी है, कई लोग मुझसे मदद की अपील करते हैं। अब मेरे पास तो ऑक्सीजन नहीं है, ना मेरे पास ऑक्सीजन बिस्तर है अस्पताल में, तो मैं इन लोगों से अपील करता हूं और ये लोग हर बार उनकी मदद करते हैं। मैं जानना चाहता हूं कि Congress की इस लिस्ट में दीपिंदर हुड्डा क्यों नहीं है, बताइए। कायदे से इस लिस्ट में युवा नेता होने चाहिए जो सही मायने में काम करें, और जिन तीन लोगों के शुरू में नाम है इन्हें तो अब आपको मार्गदर्शन मंडल में भेज देना चाहिए, इनकी यहां पर बिल्कुल जगह नहीं है। और यही Congress की तकलीफ है। जब तक Congress का यह मौजूदा नेतृत्व रहेगा तब तक दोस्तों मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के नाकारापन को, उनकी नाकामी को चुनौती देने में Congress पूरी तरह से नाकाम साबित होगी।
राहुल गांधी अच्छी बातें करते हैं, सही बातें करते हैं, देश को पहले से चेतावनी भी देते हैं, दूरदर्शी हैं, मगर मैं ये समझना चाहता हूं कि क्या आप जमीन पर उतरकर Congress को एक नई दिशा देने को तैयार हैं? क्योंकि आज की तारीख में हमें एक राष्ट्रीय पार्टी चाहिए जो भारतीय जनता पार्टी का विकल्प हो सके। बीजेपी जो गवर्नेंस नहीं कर रही है, भारतीय जनता पार्टी जिसने सात साल में देश की साख का की ऐसी तैसी कर दी है, मटियामेट कर दिया है। इसलिए बहुत जरूरी है कि राष्ट्रीय तौर पर बीजेपी को एक चुनौती मिले, मगर क्या Congress वो चुनौती दे सकती है? अभी चार साल बचे हैं, तीन साल बचे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि Congress जमीनी हकीकत को समझकर सही मायने में चुनौती देगी, या फिर क्या तीसरा मोर्चा मोर्चा मजबूत होगा? ये तमाम मुद्दे हैं। बोल के लब आजाद हैं तेरे में बस इतना ही। Abhisaar शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।